हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम फिर से सॉल्व करने वाले हैं लंबी भाग विधि से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो पहले बहुत सी परीक्षाओं में क्या है पूछे गए हैं। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि एक संख्या को जब उनचास से भाग किया जाता है तो शेषफल बत्तीस आता है, यदि उसे सात से विभाजित किया जाए तो शेषफल होगा, यानी शेषफल क्या होगा। तो देखो सबसे पहला ये कि ये कह रहे हैं कि एक संख्या है, यानी क्या है, एक ऐसी संख्या है जिसे हमने उनचास से भाग किया तब शेषफल आया बत्तीस। अब अगर उसी संख्या को सात से विभाजित करें तो शेषफल क्या आएगा। देखो बेटा, इसका सबसे शॉर्ट ट्रिक ये है कि आप क्या करिए, पहली संख्या से डिवाइड, किसी संख्या को पहली संख्या से डिवाइड करने के बाद जो शेषफल आ रहा है, तो हमारे पास उनचास से भाग करने पर क्या आ रहा था शेषफल बत्तीस, यानी थर्टी टू। दूसरी बार जिस संख्या से आपको विभाजित करना है उसी संख्या से इस शेषफल को क्या कर दीजिए, विभाजित कर दीजिए, और जो आंसर आएगा वही क्या होगा, शेषफल होगा। जैसे इसमें क्या आएगा, सात चौके या सेवन फोर या ट्वेंटी एट, ठीक, ट्वेंटी एट आया, ट्वेल्व में से एट गया, बारह में से आठ गया तो कितने बचे, चार बचे, ठीक। यानी ये जो रिमाइंडर हमारे पास आया, शेषफल आया, यही क्या होगा, जब हम इसे सात से विभाजित करेंगे तो क्या होगा, शेषफल। ठीक, आप लोग समझ गए होंगे कि इसे कैसे सॉल्व करना है। मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ। अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो क्या करना है, पहली संख्या से विभाजित करने के बाद जो शेषफल आता है उसे हम भाग करेंगे दूसरी जिस संख्या से भाग करना था उससे, यानी शेषफल को भाग करेंगे दूसरी वाली संख्या से। जैसे यहाँ सात था, सात से विभाजित करेंगे, जो शेषफल बचेगा वही क्या आएगा आपका आंसर होगा। चलिए अब हम लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, इस क्वेश्चन में देखिए क्या है, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या में कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए कि योगफल 307 से पूरी तरह भाज्य हो जाए। देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी या दिल्ली एसआई में पूछा भी गया है। ये क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि चार अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या है उसमें कौन सी छोटी से छोटी संख्या क्या की जाए, जोड़ दी जाए ताकि जो योगफल है वो 307 से भाज्य हो जाए या 307 से पूरी तरह विभाजित हो जाए। तो देखो इसका सबसे अच्छी ट्रिक ये है, पहले तो हम देखेंगे कि जो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। देखो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, एक, दो, तीन और चार, यानी हम क्या लिख लेंगे, चार को नौ बार लिख लेंगे। ठीक है, यानी अगर हमसे चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या पूछी जाए या पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या पूछी जाए, हम क्या करेंगे, उतने ही नौ निकलेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या को किससे भाग करेंगे, तीन सौ सात से।
ठीक है, देखो तीन सौ सात से जब हम इसे भाग करेंगे तो देखो पहले देख के देखते हैं, छः तिया अठारह ज़्यादा हो रहा है, पाँच तिया पंद्रह सौ भी ज़्यादा हो रहा है, चार तिया बारह सौ भी ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, तीन तिया नौ, यानी हम क्या रखेंगे, तीन बार में देखेंगे तो तीन सत्ते इक्कीस का एक हासिल लगा दो, ऐसी रहा तीन तिया नौ। ठीक है, नौ में से एक गया तो क्या बचा? आठ, नौ में से दो गए तो क्या बचे? सात। ठीक, अब हमने क्या ले लिया यहाँ? नाइन, सेवन एट्टी नाइन। अब देखो थ्री जा ज़्यादा हो जाएंगे तो क्या रखेंगे? टू दा, दो सत्ते चौदह के चार हासिल एक और दो तिया छः। ठीक है, नौ में से चार गए तो क्या बचे? पाँच, आठ में से एक चला गया तो क्या बच गया? सात, और सात में से एक छः, एक सौ पचहत्तर। यानी जब हमने चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या को तीन सौ सात से भाग किया तो हमारे पास शेषफल क्या आया? एक सौ पचहत्तर। ठीक है, अब मैंने आपको पिछली वाली वीडियो में बताया था कि क्या जोड़ा जाए। अगर आपसे पूछता क्या घटाया जाए कि शेषफल तीन सौ सात से विभाजित हो, तब तो आपका आंसर यही हो जाता। लेकिन वो कह रहा है क्या जोड़ा जाए या क्या जोड़िए, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमने जिससे भाग किया है, यानी हमने भाग किससे किया है? तीन सौ सात से, और उसमें से माइनस कर देंगे क्या? शेषफल वन सेवेंटी फाइव। तो देखो सात में से पाँच गए तो क्या बचे? जीरो, वो सॉरी दो, एक हाथ से लिया दस, दस में से सात गए तो कितने बचे? तीन, और दो में से एक गया तो एक सौ बत्तीस। यानी इस चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या में अगर हम एक सौ बत्तीस जोड़ दें तो ये तीन सौ सात से पूरी पूरी क्या हो जाएगी? divide हो जाएगी। ठीक, चलिए अब हम सॉल्व करते हैं एक नए तरीके का क्वेश्चन। देखो एक संख्या x को 289 से विभाजित करने पर 18 शेष बचता है, उसी संख्या को 17 से विभाजित करने पर 22 शेष बचता है, बाई का मान बताइए। ये ठीक वैसा ही क्वेश्चन है जैसा मैंने अभी इसी वीडियो में आपको सबसे पहला क्वेश्चन कराया था, बस इसने क्या कर दिया है, थोड़ा सा घुमा दिया है इस क्वेश्चन को। इन्होंने क्या किया है, उसकी एक वैल्यू वेरिएबल में बता दिया आपको। तरीका इसका भी वही सिंपल है। क्या करेंगे हम, अगर हम x को twenty two hundred eighty nine से divide कर रहे थे तो शेषफल क्या बच रहा था? अठारह। अब सत्रह से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा, तो हम सीधे क्या करेंगे, सेवेंटी से divide कर देंगे, सेवनटीन वन जा सेवनटीन वन, यानी y is equals to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो आप सभी को मेरे द्वारा कराए गए ये क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अभी तक अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा।